नमस्कार, मैं Raghunath Prasad आज चर्चा कर रहा हूँ कि भारत के नए मुख्य न्यायाधीश की अध्यक्षता में जो पहले कोलिजियम की बैठक हुई, उसमें गुजरात हाई कोर्ट और तेलंगाना हाई कोर्ट से एक एक जज सर्वश्री निखिल एस करियाल और टी राजा का ट्रांसफ़र पटना हाई कोर्ट में करने की अनुशंसा का निर्णय लिया गया। लेकिन जैसे ही इस निर्णय की जानकारी हुई तो आश्चर्यजनक रूप से गुजरात हाई कोर्ट और तेलंगाना हाई कोर्ट के आ, कुछ एडवोकेट एसोसिएशन ने कोर्ट बहिष्कार का निर्णय लिया। निश्चित रूप से सही मामलों में अगर प्रजातांत्रिक तरीके से कोई विरोध किया जाता है तो उसे स्वीकार किया जाता है, लेकिन जिस तरह से एडवोकेट एसोसिएशन ने दोनों जगह यह निर्णय लिया, इसका कोई सकारात्मक संदेश एक भारतीय नागरिक के रूप में मैं कहना चाहूँगा कि नहीं गया देश में। और सबसे आश्चर्यजनक बात यह रही कि जब एडवोकेट एसोसिएशन के प्रतिनिधि प्रतिनिधिमंडल ने अपनी बात को रखा संभवतः मुलाकात के समय में, तो उसमें से गुजरात हाई कोर्ट के श्री निखिल एस करियाल के ट्रांसफ़र की जो अनुशंसा थी उसे रोक लिया गया, जबकि श्री टी राजा के स्थानांतरण को यथावत रखा गया। सच अगर पूछा जाए तो वर्तमान honourable chief justice of India से देश को बहुत आशा है। उनके जितने भी उद्बोधन हुए हैं विभिन्न कार्यक्रमों में, उससे ये देश में एक संदेश गया है कि जो उचित प्रतिनिधित्व होना चाहिए मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी का, अर्थात S C, S T, O B C, साथ ही माइनॉरिटीज और वुमेन का, इसके प्रतिनिधित्व के संबंध में honourable chief justice of India collegium के माध्यम से जरूर सुधार करने की कोशिश करेंगे। एडवोकेट एसोसिएशन ने जिस तरह से इस इशू को उठाया गुजरात और तेलंगाना में, मैं अनुरोध करना चाहूँगा कि क्या उन बातों को जो रिप्रेजेंटेशन से संबंधित है, सभी हाई कोर्ट में जो रिप्रेजेंटेशन की स्थिति है, खासकर मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी की, आज से नहीं वर्षों से, क्या इस संबंध में ध्यान आकृष्ट नहीं किया जाना चाहिए था सभी हाई कोर्ट के कॉलेजियम का और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम का? अगर ऐसी बातों में एडवोकेट एसोसिएशन जो बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है न्यायपालिका का, तो उसका एक असर पड़ता। और आज जो देश की स्थिति है कि 25 हाई कोर्ट में जितने जजेज हैं, आखिर बार बार जो परिवारवाद का आरोप लग रहा है, इसमें तो कम से कम अंतर आता, अन्य तरह के जो आरोप लगते रहे हैं इसमें तो कमी आती। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अत्यंत ये अन्य पिछड़े वर्ग जिनकी आबादी अल्पसंख्यकों को लेकर पचासी प्रतिशत है, उनके प्रतिनिधित्व की क्या स्थिति है? और जब हाईकोर्ट में ही जज नहीं होंगे इस मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी के, तो सुप्रीम कोर्ट में कैसे जज होंगे? मैं अनुरोध करूंगा कि यदि एडवोकेट एसोसिएशन ट्रांसफ़र के इशू पर अपनी बात को रखना चाहता है तो मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज़ के प्रतिनिधित्व के संबंध में सभी हाई कोर्ट के जितने भी एडवोकेट एसोसिएशन हैं वहाँ के हाई कोर्ट कॉलेजियम में अनुरोध करना चाहिए कि मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी का रिप्रेजेंटेशन बढ़ना चाहिए, महिलाओं का बढ़ना चाहिए, अल्पसंख्यकों का बढ़ना चाहिए। एक भारतीय नागरिक के रूप में एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगा कि चाहे वो वकील कोटा से हाई कोर्ट में जज बनते हों या लोअर जुडिशियरी कोटा से बनते हों, क्या दो या तीन वर्ष के लिए अगर होम स्टेट के अतिरिक्त दूसरे स्टेट में ट्रांसफ़र हो जाता है तो इसमें कौन सी बड़ी बात है? क्या उनका ट्रांसफ़र नहीं होना चाहिए? जब अखिल भारतीय सेवा के पदाधिकारी अपने होम स्टेट से अलग काम कर सकते हैं और उन्हें होल कैरियर रहना पड़ता है, तो क्या दो या तीन वर्ष के लिए इससे विविधता में एकता आती, उन हाई कोर्ट जजेस को भी समझने का मौका मिलता देश को। इसीलिए इस पर भी एक निर्णय होना चाहिए सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम का और हाई कोर्ट्स के कॉलेजियम का कि कम से कम दो या तीन वर्ष के लिए प्रत्येक हाई कोर्ट जज का दूसरे हाई कोर्ट में ट्रांसफ़र किए जाने का निर्णय देश के लिए बहुत अच्छी बात होगी, विविधता में एकता की बात होगी। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो निश्चित तौर पर लाइक करें, शेयर करें। अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आप सभी लोगों के लिए शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय।